बढ़िया टेक्नोलोजी ट्रिक्स पाने के लिए सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाईए दोस्तों वर्डवाइल कम्यूनिकेशन के लिए जो कॉमन लेंगवेज एक्सिप की गई है वो है इंग्लीश इसके अलावा अगर आपको कही पे जॉब के लिए प्रिपर करना है या आपको कोई एक्जाम देने है तो भी इंग्लीश ही most preferred language होती है पर बहुत लोगों को फोबिया होता है कि वो इंग्लीश पढ़ नहीं सकते या आप इंग्लीश सीख नहीं सकते पर everything is matter of practice अगर आप थोड़ा practice करोगे तो आप easily इंग्लीश सीख सकते हो और आपका mobile ही आपको इंग्लीश सीखा सकता है और कैसे सीखना है वही मैं आज आपको बताने वाला हूँ तो नमस्ते दोस्तों मैं सुबोद नंदम इस तरह आपका tech friend, let's do it दोस्तों अगर आपको आपकी इंग्लीश एकदम default से सुधार नहीं है मतला आपको कुछ भी इंग्लीश नहीं आती है तो आप easily यह application इंग्लीश सीख सकते हो पर आपको छोड़ा discipline यहाँ पर maintain करना होगा और वो application डाउन्डोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना है और वहाँ पर hello English सर्च करके install बटन क्लिक करना है यह application करेंटली आपका Android या iPhone यह दोनों के लिए भी अविलेबल है तो आप iPhone पर भी App Store पर जाके इस application को सर्च करके डाउन्डोड कर सकते हो application इंस्टल होने के बाद उसे open करिए तो यहाँ पर एक specific कोई भी email आड़े आपकी जो मुबाइल में configured है उससे select करके आपको continue करना है और आपके कौन से language से आपको English चिकने है अगर आपकी mother language हिंदी है तो आप हिंदी से भी सीख सकते हो, Tamil से सीख सकते हो उर्दू से सीख सकते हो Telgu से सीख सकते हो, Marathi सीख सकते हो अलग- assignments आपको यहाँ पर दिखाई देंगे For example, मैंने यहाँ पर Hindi select किया तो आपका gender आपको यहाँ पर slate करना है उसके बाद आप क्या हो मतलब एग्जेटल आप स्कूल सीख रहे हूँ आप कॉलेज में हो या आप कई पे जॉब कर रहे हैं बिजनेस कर रहे हो या आप रिटायर हो तो आपका लेवल आपको सिलेट करना है और आप इंग्रेज क्यों सिखना जाते हो तो यहाँ पे आपको अलग-अप्शन दिखाई देंगे जैसे कि बाद जॉब के लिए कोई एक्जाम के लिए या आपको विदेश जाना है उसके लिए बच्चों को सिखाने के लिए बेटर सोशल लाइफ के लिए या आपका अप अप्शन कुछ भी हो सकता है आप यहाँ पे वह उप्शन चूज कर सकते हो और एक्जामपल मैंने बाइटर जॉब के लिए सेलेट किया आपर इस नेक्स्ट और वो नाम यहाँ पे मुझे पूछ रहा है तो मैं मेरा नाम परस्नलाइज यहाँ पे डाल देता हूँ तो आपके जो स्पेसिफिक ऑप्शन चूने गया है उसके हिसाब से वो अलग-अलग ऑप्शन आप यहाँ पर दिखाए देंगे और आपका बेसिक लेवल क्या है मतलब एकदम आप एकदम बेसिक हो इंगलिश में या आप इंटरमिडियेट हो मतलब को थोड़ा बहुत इंगलिश पता है तो आप वो भी ऑप्शन आप चूज कर सकते हो तो फॉर एक्जामपल मैं अभी अंग्रीजी सिखना शूरू कर रहा हूं तो यह सब होने के बाद आपको अलग-अलग लेसंस फॉर्माट में आपको यहां पर दिखाए देंगे कोई गेम के फॉर्माट में भी है जिसमें आपको कॉईन्स होगरा मिलते हैं आपके लेवल आप अनलग कर सकते हो ऐसे अलग-अलग अप्शनस आपको यहां पर दिखाए देंगे जैसे कि अलग-अलग लेसंस जो आपको सिखने है वो आपको यहां पर सिक्वेंस में दिखाए देंगे आपकी प्रैक्टिस अपने जो की है आपको करना है तो आप यहां पर देख सकत हो ऐसे अलग-अलग options आपको यहां पर दिखाई देंगे और कोई भी option चूज करके आप initiate कर सकते हो और initiate करने के बाद आपको जो भी चीज है वो आपके original language में जैसे कि Hindi, Marathi या कोई भी language है उसमें भी दिखाई देगी आप कोई भी question आप solve कर रहे हो तो solve करने के बाद उसका pronunciation या डलती क्या है वो भी आपको यहां पर दिखाई देती है और हर एक चीज के बाद आपको कुछ coins मिलते हैं या bonus मिलते हैं और वो बोनस पर आप अलग-अलग levels उसके open कर सकते हो और उसके बाद आप दिरे-दिरे अपने तरीके से यूज कर गए तो आपका smartphone आपके लिए बहुत सारी चीज़े easy कर सकता है तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आओगा तो इस वीडियो को like और share करिए और आइसे बड़िया बड़िया वीडियो अप्डेट्स पाने के लिए या mobile apps जानने के लिए हमारे चैनल को subscribe भी करिए अगर आप technology से जुड़ी किसी चीज़ के बारे में जानना चाहते हो तो comment में डालिए हम उसकांस आपको जरूर देंगे तो जल्दी मिलते हैं till then take care good bye and enjoy technology